है गाइस गुद मॉरिंग नवस्कार सूप्रबाद कैसे आप सब लोग तो आज हम लोग करने वाले हैं सिए फाउंडेशन डिसंबर 22 के जो एक्जाम सुए उनकी कुछ कॉपी इसका अनलेसिस और इस सीरीज में आज पहली कॉपी आप लोगों के साथ में मैं शेर कर रहा हू वो प्रॉपर नंबर है या नहीं है और अगर स्टूडेंट की तरफ से कुछ कमी रही है तो आखिर वो क्या कमी रही है तो आईए इन सब चीजों पर हम लोग कर लेते हैं बाक्ची और फटा फट से देख लेते हैं कि भई क्या हो रहा है आखिर कॉपी इस प्रॉपर चेक हो रही है नहीं हो रही है मार्क्स कितने मिल रहे है जितने होने चाहिए होते हैं कि नहीं है हाला कि i see on exp defended जो है ऊए और तो यहासे हम लोग करते हैं और यह रहा इस बार का हमारा पिपर फर्स कुश्चन जो कमपल स्री वाला था उसमें X ने एग्री किया था बन लेग रुपीज वाई को देने के लिए अगर वो Z को किल करदा है और ये पैसा W से बॉरो किया गया था तो ये जो कुश्चन बंदा है ये बेसिकली वॉइदर इलीगल एग्रीमेंट का और साथ में उसके कॉलिटरल का भी बनता है X और Y के बीच का एग्रीमेन्ट वॉइड है कि लिगल भी है dato वाला जो है वो भी वॉइड और इलीगल रहने वाला है ये सारा provision जो है वो answer में आना चाहिए दा और 4 mark का ये question है तो देखते हैं भई answer क्या लिखा गया है ये देखें 1st का A आप 2 के सामने है जिसमें 4 में से इनको marks दिये गए है 2 अब अगर यहां पर मैं इस answer को check करूँ तो कमी जो मुझे इसमें नजर आती है वो basically ये नजर आ रही है कि इनको void agreement का और illegal का definition यहां पर देना चाहिए था जो इन्होंने नहीं दिया लेकिर इन्होंने ये ज़रूर लिख दिया कि there is not a valid contract between x and y contract मारा बिल्कुल void होगा है agreement void होगा और साथ में इन्होंने forbidden by law और unlawful वाली चीजों को भी लिख दिया जिसको यहां पे cross लगा गर गे wrong treat किया गया है first point को फिर उसके बाद में इन्होंने लिख दिया if the object of consideration is unlawful is said to be non fulfillment of essential of a valid contract ठीक है फिर अगर उसको purpose के बारे में पता है और फिर भी उसने पैसा दिया है तो यह भी valid contract नहीं बनेगा इसको correct किया है और इसमें एक number दिया है मुझे लगता है भी एक number इसमें और एक number इसमें दिया है इनको दिये गए हैं यहां पे four मेंसे देख लेते हैं टू marks इनको यहां पे allot हुए एक number इस point का और step 3 दो ने अपने इसाब से लेकर कि एक number लिए है मुझे लगता है provision का इनको कोई भी number नहीं दिया गया खाली final answers जो दोनों सही है उसके number दे दिये गया तो चलिए ठीक है मुझे लगता है provision शायद उतना proper नहीं लिगा है तो number काट लिए होंगे otherwise एका number इसमें और मिल सकता था ठीक है चलो भई Companies Act का मारा question है जहां पे person R है company है मैंनो private limited के साथ dealing करता है मैंने इसका पूरा solution जो है वो अपने चैनल पर डिसकस किया हुआ है आर जो है वो credit period उसको offer होता है लेकिन उससे पहले वो company के पास में चला जाता है payment करने के लिए और वहां पे उसको एक बंदा employee मिलता है और cash counter के उपर और वो कहता है cashier तो भी छुटती पर है तो उसको payment कर देता है ठीक है और Mr. R paid the money and was issued a sign and seal receipt उसको देता है Mr. C को और new date के उपर जब इसको recovery का notice मिलता है तो यह कहता है मैंने तुम पहले payment कर दिया है अब यह जो question आप लोग देख रहे हैं यह November 2018 में ICA का एक question था उससे यह बहुत match करदा है यह देखे मैं आपको question दिखाने जा रहा हूं यह रहा हमारा वो question यह November 2018 के इस question से बहुत match करदा है X ने कुछ course ABC से purchase किये एक मही ने का यहाँ पे भी credit period है due date से पहले चला गया वहाँ पर एक person इसको मिलता है जो factory supervisor है Z उसको बूलता है कि भई यहाँ पे cashier leave पे है और वो उसको पैसे दे देता है वो अपने receipt issue करता है same nature कि तो फिर recovery का notice मिलता है तो यहाँ पे भी पूछा गया था कि भी यह बंदा free हुआ या नहीं हुआ his situation उन्होंने पूछा है now अभी इसके answer में ICA ने जो answer दिया वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ doctor right of indoor management उन्होंने पूरा समझाया है बढ़िया तरीके सिर indoor management समझाने के बाद final answer exactly यही दिया गया है he yes X has made payment to Mr. Z and gave receipt दिया गया तो यहाँ पे X will be free from the library of payment of goods purchased from ABC Limited has he has paid amount due to employee of the company तो इसको मान के चलने का रही है यह suggested answer November 18 के अंदर हमारा answer जो है वो अलड़ी दे के रखा है चलिए अब इनके answer पर अगर में बात करूँ हो तो बड़ अभियस है कि प्रोविजन तो बहुत छोटा सा लिखा है इन्होंने लेकर according to the provision of Companies Act according to the provision of indoor management it is presumed by the third party that all compliance of the company have been complied and it is only beneficiary to the outsider बराबर भी third party मान करके चलेगी कि सारी internal compliance पूरी कर दी होगी फिर इन्होंने ये चीज़ लिखी और यहाँ पर इन्होंने cancel लिख दिया कि हाँ इसको correct किया गया है Mr. R. will not be liable as he had made the payment, got the receipt of the payment और इसको correct किया और इसमें एक number इनको मिले अब question के एक second part और भी था अगर ये receipt पर seal अगर नहीं होती तो liable होता के नहीं होता वो चलो इन्होंने नहीं किया तो वहाँ पर two zero number इनको मिल गए अब सवाल ये है कि भाई provision के number किदर है ये question जो है वो भी है form आपका question है जिसमें से एक ही number दिया गया माना इनका provision उतना proper नहीं है जितना ICA ने अपना answer लिखा लेकि indoor management वाला point यहाँ पर दे दिया गया है तो at least एक number तो यहाँ पर मिलना ही चाहिए था मेरे according जो नहीं मिला है तो आपने इस answer को correct माना है correct मानगर के एक number आपने दे दिया लेकिन provision के marks तो यहाँ पर दिये ही नहीं है यहाँ आपने को के marks दिखी नहीं रहे तो यह एक बहुत जबदस्त वाली बात हो गई कि भी first step यह इसको मान रहे है second step को zero मान रहे है और उसके बाद total इनको एकी number दे दिया गया यहाँ पे भी चार में से मुझे लगता है चलिए पूरा provision उतना proper नहीं है यहाँ पे जिस्टीफाइ नहीं लगते अब यहाँ पे सीधा सीधा सा जो पूछा गया question देखते हैं बन question पूछा है discuss the 4 mark का question again 4 number का discuss the essential element regarding the sale of unacertained goods and its appropriation unacertained goods का sale कैसे हो दा है और उसका appropriation कैसे करना है 4 mark का अपना question है और मैं यहाँ पे दूसरा काम करने जा रहा हूँ मैं आपको यहाँ पे सीधा सीधा सा ICI के steady mat वाले point पर लेकर चलटा हूँ यह देखेगा ठीक है अब इसमें sales of goods act में अगर हम आएंगे तो sales of goods act में यह point हमको clear दे रखा है transfer of ownership आले chapter के अंदर चल दें और वहाँ पे इस point का answer check कर दें कि basically इसका answer होना क्या चाहिए है transfer of ownership पे चल लेते हैं हाँ यह transfer of ownership का portion यहीं पर दिया रहेगा यह रहा यह देखेए पूरा analysis भी है कुछ essentials दे रखें और यह पूरा point जो है वो इन्होंने यहां पर यह देखे समझाया है यह रहा है sale of unacertained goods और appropriation में appropriation of goods involved selection of the goods intention of using performance और यहाँ पे section 23 के analysis के अंदर कुछ चीज़ें इन्होंने यहाँ पर बढ़ी आसी दे रखें जो मैं भी आपसे लोगों से बात करने वाला हूँ section number 23 यह रहेगी 22 यहाँ हुआ और यह इन्होंने 23 के अंदर यह देखें यह यह portion दे रखा है यह essentials इन्होंने यहाँ पे दे रखें अब appropriation का मतलब selection of the goods होता है पहला point इन्होंने लिखा कि यह future goods के लिए होता है second number के उपर quality और description होई होना चाहिए goods deliverable state में होने चाहिए अब goods जो है वो unconditional होने चाहिए समझ में आया appropriation कौन करेगा seller करेगा with the consent of buyer या buyer करेगा with the consent of seller यह as an express से implied हो सकती है और यह contract से पहले या बाद में भी हो सकती है यह सारे point जो है यहाँ पे लिखे हुए है अब हम चलते हैं student की copy की दरफ यह देखिए यह रोने क्या लिखा according to provision sale of unascendent goods is only possible after ascertaining the goods and ascertaining means ascertaining the goods appropriation is required बढ़िया अब appropriation के rules में इनोंने लिखा है appropriation can be made buyer with the consent of seller seller with the consent of buyer यह हमारा एक point match करता है यह appropriation express और implied होता है यह भी point match करता है goods deliverable state में होने चाहिए यह point भी match करता है goods should be according to the quality and description state in the contract यह भी match करता है और एक point हमारा transmission वारा point था कि भी transmission में गुर्च दिया तो मान के चलते हैं appropriation कर दिया तो इतने points match करने के बाद भी इनको number दिया गया है सिर्फ एक अब यह नहीं समझ में आ रहा है भाई कि आखेर ICI का ही answer यह जितने points आप यहां देख रहे है maximum points सारे के सारे cover कर लिए गए B.9 ने लिख दिया C.9 ने लिख दिया E.9 ने लिख दिया 4 mark का मारा question है और सिर्फ एक number F.9 में लिखा हुआ है और mark जो है वो सिर्फ एक number मिल रहा है तो यहां तो मामला फिर से एक number का करबर हो गया तो 4 मैंसे अगें 4 मैंसे 1 mark ऐसा लग रहा है भी favorite number बन चुका यह one number तो इससे उपर तो देने का सोची में रहे यह दो number दिया यहां पर एक number दिया तो इन दौनों questions के अंदर आप इसमें 4 मैंसे 3 number तो बहुत आराम से बनते हैंगे तो 2 number और उपर वाले question में एक number एक्स्रा 3 number तो यहां पर साफ दिख रहे है according material provided by the ICI उसके साफ से तो number यहां बराबर लग रहे है और presentation भी एकदब proper तरीके से राइटिंग के number वैसे आप लोग काटते नहीं इसी काटते ही करता है लेकिन फिर भी देगे तो राइटिंग भी प्रॉपर तरीके से समझ में आती है तो कहना मुश्किल है भाई कि आखिर number काके क्यों चलिए आगे कुछ और question चेक कर लेते हैं कुछ और idea हमको लग जाएगा third question के अंदर अब लोग आए अगला question इनों नहीं थर गिया है third में भी दो question है छेचे number के और दोनों में इनको दिया गया है एक-एक number ही सिर्फ एक-एक number भई देखें क्या चक्कर है सबसे पहले आप लोगों को question दिखा देता हूँ question number third का एपार्ट अच्छल में था क्या उच्छा क्या गया था यह देखेगा can a partner be expelled क्या किसी partner को expelled कर सकते है if so how कैसे करेंगे which factor should be kept in mind prior to expelling a partner from the firm by other partner according to provision of partnership act और छे number का यह कोशित पूछा गया है section 33 पर यह base question है partnership act तो आप लोगों को मैं पहले लेकर के चलता हूँ ICI के ही study material पर चलिए जी या है हम partnership के अंदर expulsion of partner मिलेगा हम correlation of partners वाले chapter के अंदर और इसमें मैं section number 33 को कर देता हूँ सीधा सीधा सा open चरिये जी 31, 32, 33 यह रहा हमारा expulsion का section अब देकिस section में बहुत clear cut बोला गया है expulsion के methods देख लिए जाए यह रहा देखे expulsion अब partner में not be expelled from a firm majority होना चाहिए clear बोल दिया उसके लाब आब good faith होना चाहिए और contract होना चाहिए analysis में भी 3 point दिये है contract होना चाहिए majority होना चाहिए good faith होना चाहिए और good faith कैसे होगा उसके लिए भी point analysis में दिये गये है तीन चीज़ें होनी चाहिए इन्दर इंडरेस्ट ऑफ पार्टनर्शिप होना चाहिए उसको नोटिस दिया जाना चाहिए और अपोर्टरी और बीग हड होगा और अगर ऐसा नहीं किया तो एक्सपॉर्शन इन्वालिड यानि कि नलेन वॉइड हो जाएगा ये clear cut answer के अंदर लिखा हुआ है बराबर चलिए अब आपको मैं student का answer पढ़ा देता हूँ छे मैंसे एक नंबर इनको दिया गया है according to the provisions of partnership in 1932 yes a partner can be expelled after fulfillment of the condition पहली condition contract होना चाहिए लिखी है second number majority of the partners of the firm भो भी लिखी है इसरे number पे good faith होना चाहिए वो भी लिखा है good faith का मतलब आगे रोंने समझा दिया must be interested in the partnership firm होना चाहिए notice दिया जाना चाहिए और उसके बाद opportunity to be heard होना चाहिए अगर ये आप fulfill करते हैं तो can be expelled और अगर condition fulfill नहीं होती है तो expulsion valid नहीं होगा अब इस पूरे question में इनको दिया गया है एक number only one mark अब ये कैसे हुआ मुझे तो लगता है छे में से छे का मेंट दे चलिए छे में से छे में मत दीजिए छे में से पाँच नमबर तो इसमें बनते हैं सारे के सारे points वो ही लिखे गये हैं चो section में हैं एक number ही दिया गया यानि चार number यहां पर और आसकते हैं तो आप देखे हैं दो marks वहां कम है चार number यहां कम है छे number तो डिरिक बड़ते नजर आ रहे हैं इससे जादा कोई भी student आखिर अपने answer में लिखेगा क्या बराबर पदा ने क्या हो गया रहा है चलिए जी आगे बढ़ता हूँ और थर के step 2 के अंदर इन्हों ने 0 marks लिख दिये थर का step 2 कौन सा है कौन से 0 marks भी जो आपने पूचा सब कुछ लिखा एक बार फिर से बन question देख लेते हैं कि कुछ गलती को नहीं कर रहे है question ने directly पूचा है which factor should be kept in mind prior to explaining a partner from the firm by the other partner according to provision of Indian partnership तो कहां कुछ गलत लिखा भी जितना पूचा वो सब लिख दिया फिर भी marks के नामबर 6 में से एक number दिया गया पता नहीं क्यों बी question के उपर आते है 21 year का person है mental health उसका खराब है और उसको एक person life की necessities apply करता है उसके बाज कुछ property है section number 68 का question हमारा quasi contract का बहुत सीधा सीधा से बनता है और उसके साब से इसका answer जो है वो लिखा जाना चाहिए था छे नबर का question है दो चीज़ें पूछी गई है पहला कि भी ये recovery of money होगी के नहीं होगी और second number के उपर maximum amount कितना recover कर जकते है दो चीज़ें पूछी गई है फोर लाइक का इसके पास ज्वैलरी है आना कि house भी इसके पास में ऐसा एक question था तो section 68 necessity supply to incapable person वाला जो point हैर वो और उसके dependent के लिए भी सभावरिन माना जाएगा ये answer में लिखा जाना चाहिए था चलिए देखते हैं कि इनोंने answer में लिखा क्या है पहले वो चेक कर दे ये देखेगा section 68 का इनोंने heading लगाया according to the provisions of Indian contract in case of necessity supply to incapable person by other person the other person can reimburse the amount of necessity provided not by making liable the person only the property will be liable for ये personal बढ़िया चीज़ लिखाए yes Mr. N can succeed in filing the suit to recover money बिल्कुल correct answer है आगे इनोंने शाहिए बूला भी होगा देख ले थे अभी in case of necessity supply to incapable person the person is not personally liable only his property will be liable to repay the amount if any ठीके in this above case the maximum amount of money that can be अभी ये शाहिए 4 लाग पालो जो मारा point है इसको लेकर कर doubt हो सकता है कि उसके बास property थी responsible रहता है लेकि पूरा provision यहाँ पे सही लिखा गया section 68 के साब से एक incapable person को necessity supply हो रहा है लेकिन यहाँ पे भी number दिये गए है एक तो यह समझ नहीं आ रहा है कि final answer के आप number दे रहे हैं इसको correct मानने मदब answer तो सही है तो भई provision के number देना भूल गए provision के number दिये नहीं या और क्या चाहते थे provision के अंदर कि section 68 के अदर बात करूँ तो exactly यही point लिखा है हम माने के सर section 68 के उसमें लगता ही नहीं है तो भईया एक number भी क्यों दिया फिर तो it means section number 68 necessity supply to incapable person वाला provision होना चाहिए था जो इन्होंने लिखा भी है और 6 में से सिर्फ एक number दिया गया यह marks भी यहाँ पे answer के लिए justify नहीं कर दे आगे आप देख सकते third step के अंदर बी इनको zero marks दिये गए तो first step दे दिया फिर 00 marks लॉट कर दिये वो provision के marks यहाँ पे नहीं नजर आ रहे हैं समझ नहीं आ रहा इतने number cut किस वज़े से किये गए है next पर आते हैं चलिए fourth का A number भी आपको दिखा देता हूं मैं fourth के A number में इनको 6 में से दिये गए हैं दो number ठीक है आईए चेक कर लेते हैं कि scene क्या है question का answer अगर देखा जाए तो यहाँ पे यह रहा fourth What are the rights of unpaid seller in context of resale of the goods under sales of goods act resale के rights क्या है 6 number का question जो है वो दिया गया है देखें नोने answer में क्या लिखा है According to the provision of sales of goods act the seller is said to be unpaid seller वो unpaid seller की condition की जरुत नहीं थी resale करने का right है perishable nature सही लिखा है non-perishable nature में without giving notice sorry perishable में without giving notice आप बेच सकते हो non-perishable में notice देना था नहीं तो profit and loss जो है वो इसी को bear करना पड़ेगा समझ में आता है अपने को अब इनकों answer तो काफी कुछ बनाया marks इनको 2 मिले हैं basically ठीक है यह marks मुझे ठीक लग दे दो या तीन number मिल जाने चाहिए थे क्योंकि इसमें एक दो provision और भी है जो इनको लिखने चाहिए तो इनको नहीं लिखे फिर भी पूरा provision सिफ दो ही number के उपर खटम हो जाए जबकि perishable non-perishable इनकों ने सब लिख दिया अपर ठीक है study mat ने इसमें 5 point दिये उसमें से इनको ने 2 point cover किये तो इनको 2 marks मिल गये तो ये marks मुझे ठीक लग रहे चलो ठीक अभी यहाँ तो सही तरीके से justify marks को किया गया है अगले पर आते है 4th के B पे जब मैं बढ़ता हूँ तो यहाँ पे हमारा question क्या है देखते हैं देखेगा यहाँ पूचा गया है कि Indian Partnership Act में non-registration की effects पूचे जया है कि भी non-registration की effects क्या होंगे यह सब के उपर 6 number का question है तो उसका answer जो इन्होंने लिखा है वो भी देख लेते हैं तो यहाँ answer लिखा गया no suit by the firm cannot file suit against the third party actually मैं a breach of contract होना चाहिए था partner cannot sue another person in case of any dispute among them partner cannot sue against the firm third party suit file कर पाएगी और 100 rupees से ज़्यादा का set of demand नहीं कर पाएगी basic मारे जो point है वो बिल्कुल इसी तरीके के हैं ठीके और कौन से ऐसे right है जिंगा effect नहीं होगा dissolution के लिए apply कर सकते हो उसक्त accounts के लिए apply कर सकते हो firm can enforce statutory rights 100 rupees का set of वाला point था ही था official receiver के rights पर भी असर नहीं होगा ये सारे point में को लिखने चाहिए दे बात समझ में आती है कि काफी points इसमें से missing है और third party firm cannot file suit for breach of contract बड़ आना चाहिए था वो सारी points से नहीं नहीं लिखे आई-सी के study mat में भी काफी कुछ अच्छा दे रखा है matter तो ठीक है यहाँ 6 में से 2 number है मुझे लगता है कि 3 number तक मिल सकते है पर चलो यहाँ पोड़ा साब copy checker ने अपने हिसाब से जो आई-सी का matter होगा उससे match किया रहेगा तो इन्होंने 2 number दीए यह फिर भी काफी कुछ समझ में आता है ठीक है अभी समझ गया है मान दिया हमने चली आगी तरफ बढ़ते है अब इन्होंने एक question किया है second वाला चली second question आपको दिखाता हूँ मैं second question में ए portion में इनको दिये गया है 7 में से 2 marks पहले देख लेते हैं question second का जो a part है यह रहा साथ नंबर का question है दो चीज़ें पूछी गई है agreement made out of love and affections are valid agreements or promise to pay time दोनों ही section 25 से connected point है और बढ़िया चीज़ आप लोगों को मैं पहले इन दोनों question के answer के लिए दिखा देता हूं इसी का study mat ठीक है study mat में हम चलते हैं consideration वाले chapter में यह हम पहुँचगे consideration में और consideration वाले chapter में जभी पहुँचे तो section 25 अराम से मिल जाएगा हमको चाप्टरी खतम हो या चालो होने से पहले हाजी यह देखेगा पूरा portion यह consideration के हमारे rules हो गया है किदर गया भाई suit by a third party यह रहा यह बच्चे लोगों पहला point हमारा natural love or affection का है जहां पे natural love affection होना चाहिए near relation होना चाहिए writing and register होना चाहिए बहुत common point है सबको पता है इतना सा portion है और उसके अलावा time by debt का portion भी बहुत चोड़ा है written और sign होना चाहिए इतना सा portion इन्होंने यहां पे लिखाया एकदम छोटा सा 7 mark का question I.C.E. ने यहां पे अपने test favor में पूछा है और ये लिजी आपके सामने answer section 25 according to the provision of Indian contract the general rule of law is agreement without consideration is void however there are certain exceptions और पहला exception होना ने समझाया natural love or affection पहली condition इन्होंने लिखा return and register दो condition साथ में लिख दी बिल्कुल सही है near relation होना चाहिए natural love or affection होना चाहिए सारी condition अगर fulfill है तो contract valid होगा absolutely correct answer मुझे भी box खाली दिख रहा है यहां यहां number देने से या तो चूग गए है इन्होंने box खाली छोड़ दिया number ही नहीं दिये दो जगे पैसा हमने देगा जहां mark दिये ही नहीं गए है या क्या चक्तर गिया है promise to pay time bar debt के अंदर इनकी जो condition थी कि time bar होना चाहिए return होना चाहिए sign होना चाहिए तीनों conditions पूरी हो रही है तो absolutely valid अब सबसे बड़ी खत्रनाथ चीज देगे seven में से खाली दो number दिये गए तरकी साथ में से साथ number साथ में से छे number यहां पे justify हो रहे है जबकि इनको number नहीं दिये गए तो मुझे तो इस question में साथ में से दो number चार और कम से कम होने चाहिए दे यानि सीधा सीधा four marks पुराने marks अगर जोड़ो तो it means इनके 10-12 number तो directly यहां पे अब तक के अंदर ही बढ़ते नजर आ रहे हैं अब पता नहीं दो number देगर की क्यों छोड़ दिया गया तबकि exactly जो point होने चाहिए थे वो सारे के सारे answer में इन्होंने लिखे है तो अब आप बताएं कि essay में student का moral down ही होगा कि इतना पढ़ने के बाद इतनी तैरी करने के बाद में सब कुछ लिखने के बाद में भी अगर यहां number नहीं मिल रहे हैं इस तरह के marks हैं तो next attempt क्या करेंगे हम कैसे तैरी करेंगे और इसलिए कई सारे बच्चों के phone तो आ रहे है कि sir हम तो CA छोड़ने को त्यार है मतलब भी नहीं आ तो इतना पढ़ने के बाद भी अगर marks नहीं आ रहे है तो फिर आखिर क्या करेंगे अगले attempt में भी हमारे साथ भी यही होना है तो marks आपके सामने है देख सकते हैं पुरा सही लिखा है फिर भी marks नहीं है फिर उसके बाद में चलिए second का B portion तो इन्होंने पूरा का पूरा छोड़ दिया है छोड़ दिया है तो चलो marks मिलने नहीं है बिलकुल बात सही है समझ में आती है एक भी छोड़ दिया तो marks नहीं एक question मेरे ख्याल से और इन्होंने किया रहेगा लेकिन आप तक में भी 10-12 number जो है वो तो सामने दिख रहे हैं हमने को अब यह 6 का यह portion है यह भी आपको मैं question दिखाता हूँ हम चलते हैं यहां से यह लेखेगा नोवेशन और अपने को मिल जाएगा यह परफॉमेंस अप्टी कॉंट्राक वाले चाप्टर में कि यहां पे मिलेगा कि परफॉमेंस रेसिप्रोकल प्रॉमिसेस का पॉइंट आ गया हां जी यह देखे लिए effect of novation, decision, alteration और यहां इनोंने एक पॉइंट दे रखा है जहां इनोंने novation और alteration का डिफरेंस समझाया पहला पॉइंट इनोंने लिखा novation का मतब substantial of existing contract पे new one पुराने की जगे नहीं आता है और इसमें change in terms and condition and maybe change in parties भी हो सकता है लेकिन alteration के अंदर सिर्फ mutual agreement में क्या change होता है terms of the contract में भी altered हाली terms change होती है बाकी सेम रहता है चलिए in case of novation second in order लिखा है altogether substitution of new contract old की जगे पे आता है लेकिन इसमें alteration में not essential to substitute a new contract ठीके इसमें contract change नहीं होता है इसमें खाली terms and condition change होती है original agreement के अंदर ये दो differences इनोंने यहाँ पे simply लिखे है अब ये जो student है ये क्या करता है ये भी इस तरह से पहले theory समझाता है ये question जो है वो है कितने marks का देख लिए दा है 6th का A number 5 number का question है सिर्फ एक number दिया गया है 5 mark का question है यानि दोनों difference करीब करीब धाइडाइ number के होते है tabular form में student answer लिख देता है making of new contract in place of old contract बिल्कुल सही है it means same contract से बूल सकते है of the contract correct answer लगता है second वाला इनोंने लिखा it can be done between same party of the contract और different party में the party same भी हो सकती है अलगलग भी हो सकती है जबकि all question में clear लिख दिया it can only be done between the parties of contract भी contract की parties के बीच में होगा फिर से एक box बनागर के खाली छोड़ दिया गया है भी पता नहीं marks देने थे या नहीं दिये गये कुछ समझ में नहीं आता फिर लिख दिया गया now party can be ended new party can be ended into contract इसमें कोई भी नया party नहीं आएगा भाई अगर आपको लगता है कि वो दो point नहीं लिखे तो कम से कम धाई से तीन नंबर तो इस answer के अंदर बनते ही बनते है हरा और यहां नंबर दिये गए है पाँच में से सिर्फ एक चपकी दो या तीन नंबर तो यहां justify करते हैं कि आने ही चाहिए दे जितना point चाहिए उसको tabular form में लिखा है लेकिन इस नो ने answer प्रॉपर तरीके से लिखा है समझ नहीं आता यहां पे भी पाँच में से सिर्फ एक नंबर दिया गया जबकि धाई से तीन नंबर यहां पे चार नंबर तक भी चलो चार नहीं तो त्री माक्स तो यहां पे बनते हैं वो माक्स यहां पे साफ कम दिख रहे हैं पता नहीं कॉपी कैसे चेक हुई है 6 का भी नंबर चेक कर दे 6 के बी के अंदर भी कुछ डिफरेंसेज पूछे गए हैं पार्टनर्शिप और को अटनर्शिप के डिफरेंसेज यहां पे पूछे गए अब आपको मैं बताओं यह कुष्चन है हमारा फोर्म हम का चार डिफरेंसेज इस्टेडी मैट में दे रखे हैं तो हर एक डिफरेंस अपने को एक नंबर का समझ में आता है मैं ICA का ही सीधा-सीधा मुटिरियल यहां पे उपन कर देता हूं Sales of Goods Act General Nature of Partnership का इसी में Partnership का डिफरेंस हमको दे रखा है करी बार स्टेडी मैट के डिफरेंस नहीं है तो मार्क्स करते हैं समझ में आता है चार पॉइंट है पहला नंबर है Formation Expression Implied होना चाहिए चबकि यह लॉस से होता है यह शायद पॉइंट स्टूडेंट ने नहीं लिखा अभी मैं चेक कर लूँगा Implied या Mutual Agency Partners में होती है Ownership में नहीं होती है Nature of Interest इसमें Profit and Loss जो है वो शेर होता ही है इसमें Profit and Loss शेर नहीं होता है Transfer of Interest जो है वो Partnership के अंदर सबकी Concern से होता है और इसके अंदर आप अपना शेर ट्रांसवर कर सकती है चार पॉइंट जो है वो StudyMight अमारा लिखता है चलिए बात समझ में आती है अब स्टूडेंट की अगर एंसर की बात करूं तो इसने लिखा यह पॉइंट बेसिकली सही है चलिए ठीक है मान लिया ICE के StudyMight में नहीं है इसलिए उन्होंने इसके नंबर नहीं दिये Otherwise हर वो बंदा जिसको knowledge रहेगा वो जानता है कि हाँ यह पॉइंट सही है Second point mutual agency exist करती है पार्टनर्शिप में हर पार्टर एक दूसरी का agent है जबकि यह जीज़ को ओनर्शिप में नहीं होती यह SteadyMight से भी match कर रहा है तो बहिया दो चार पॉइंट है उसमें से एक नंबर तो यहीं पे मिल जाना चाहिए आगे बढ़ दे पार्टनर्शिप में profit share होता है जबकि यहाँ पे profit share नहीं होता है बहुत सीधा सीधा सा चार मैंसे दो पॉइंट तो यहीं मिल गए लबकि marks दिया गया है फोर मैंसे only one तो बहिया चार मैंसे दो नंबर तो साफ दिख रहे है चले अगला वाला है यह सेब पॉइंट लिख दिया चले इसके marks नहीं मिलेंगे लेकिन फोर मैंसे टू मार्क्स तो दो पॉइंट साही है तो दो नंबर तो दीजिए एक नंबर दे करेंगे फिर से काम तमाम गर दिया गया यानि यहाँ पे भी प्रॉपर तरीके से चैकिंग जो है वो नहीं दिख रही है लास्ट पॉष्ण फॉरिंट कंपनी का डेफिनेशन पूछा है चले यह तीन नंबर का पॉष्ण है दो नंबर जितना नंबर दिया है फिकाल नंबर हर बार आईसी एक काटता है या कोई भी थ्योरी पेपर में कर जाते है मान लिया है मैंने चितना डेफिनेशन लिखा उसके असाब से दो नंबर जो है वो जस्टिफाइ करते हैं यह तो चलो इनका सेकिंड पाट आ गया BCR वाला तो और लॉग के पेपर की है अगर मैं बात करूँ तो भाई यहां पे बहुत आराम से इनके 12 to 15 मार्क्स जो है वो बढ़ते नजर आते हैं लॉग के टोडल मार्क्स की बात करूँ तो 12 प्लस इनको मार्क्स दिये गया है 4, कब बजरी कॉशन के 4 16 नंबर है अब 16 नंबर में 12 नंबर भी अगर और एट कर दिये जाए तो वही है 30 नंबर या 30 से 35 नंबर तो अके लिए लो में इस बंदे को बिलते दिख रहे हैं तो आप सोचें कि बहुत आराम से यह जहां 26 के उपर है बहुत इजीली जो है यह student पास होता दिखता है आराम से इसके नंबर 40 तक पहुँच सकते हैं अब पता नहीं क्यों माक्स नहीं दिये गए इसका तरीका क्या है क्या अभी भी कोई सुनने को तैयार है वहाँ पर यह तो भई नहीं पता तो ऐसी बहुत सारी copies मेरे साथ है कई सारे student जो पास हो गए उनगी copies में मेरे साथ है जिसको हम लोग analysis करके देखेंगे यहां सच में आकेर हो क्या रहा है और यह भी कोशिश करेंगे कि आईसे ही तकी बात पहुँचे भई फरसे वही दिक्कत हो रही है foundation level पे अगर दिक्कत हो रही है झाल